Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं एकदम चटपटी सी, एकदम मज़ेदार dahi wali bhindi की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप इसको रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, नान के साथ खाइए या राइस के साथ खाइए, हर चीज़ के साथ ये बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। स्पेशली पराठे के साथ तो ये बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को बनाना। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल में दो बड़े चम्मच दही लिया है। एक टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हम इसमें jeera powder ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें यहाँ पे ये Garam masala ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें यहाँ पे ये Red chilli powder ऐड करेंगे। तो हल्दी पाउडर हम अभी ऐड नहीं करेंगे, हम उसका यूज़ बाद में करेंगे। और इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने इसका एक अच्छा सा देखिए पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। और यहाँ मैंने ये 250 ग्राम भिंडी ली है, इनको अच्छे से मैंने पहले ही वॉश कर लिया है और एक किचन टॉवल से इनको अच्छे से साफ़ कर लिया है ताकि इनमें जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो ख़त्म हो जाए। और अब हमें भिंडियों को कट करना है, तो हम इनके एंड्स को इस तरह से निकाल देंगे और भिंडी को हम दो पार्ट्स में कट करेंगे। तो मैंने जो भिंडी ली है ये मीडियम साइज़ की है, तो मैं इनको दो पार्ट्स में कट कर रही हूँ। अगर आप जो भिंडी यूज़ करेंगे वो थोड़ा सा लंबी है तो आप उनको तीन पार्ट में भी कट कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा अगर छोटी है तो सब सिर्फ आप उसके एंड्स को ही निकालिएगा। तो सारी भिंडियों को हम इस तरह से कट कर लेते हैं। तो मैंने सारी भिंडियों को इस तरह से कट करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे गैस के ऊपर मैंने एक पैन गर्म किया है और इसमें हम दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। तो ये मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ मैं। और अब हमें भिंडियों को थोड़ा सा फ्राई करना है। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसमें भिंडियों को ऐड कर देते हैं और हम इनको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो गैस का फ्लेम हम लो रख के इनको थोड़ा सा ढक के हमें इनको यहाँ पे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक हमें इनको कुक कर लेना है। तो इसीलिए हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इनको हम इस तरह से बीच बीच में चलाते हुए ढक के हम इनको कुक कर लेंगे। तो इनको कुक होने में सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा। तो भिंडियाँ हमारी एट्टी परसेंट तक कुक हो चुकी हैं। अब हम उनको निकाल लेते हैं और सेम पैन में मैंने दो टेबल स्पून फिर से ऑयल ऐड किया है। आधा टीस्पून हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और एक मीडियम साइज़ का अनियन फाइनली चॉप करके हम इसमें ऐड कर देंगे। तो अनियन को थोड़ा सा हम कुक कर लेते हैं कुछ सेकंड्स के लिए। और अब हम इसमें Green Chilli ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो Green Chilli ऐड करी है। तो Green Chilli हम इस तरह से स्लिट करके ही ऐड करेंगे इसमें। थोड़े सा हम मैंने यहाँ पे ये जिंजर गार्लिक क्रश करके ऐड किया है। आप जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अनियन को थोड़ा सा हम ब्राउन हो जाने देते हैं। तो अनियन देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम यहाँ पे हल्दी ऐड करेंगे। तो हाफ टी स्पून से भी थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे ये हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। इसको भी हम कुछ सेकंड्स के लिए पका लेते हैं। और अब हमने अपना जो दही वाला पेस्ट बना के तैयार किया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसको ढक के दो मिनट के लिए थोड़ा सा कुक कर लेते हैं ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। तो ये देखिए दो मिनट बाद ढक्कन हटा के अब हम चेक करते हैं। ये मसाले हमारे अच्छे से कुक हो गए हैं, लेकिन थोड़ा सा हम इनको और कुक करेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करके इनको एक मिनट के लिए और कुक करूँगी, क्योंकि मसाले हमारे अच्छे से जब कुक हो जाएंगे तभी इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो हम इनको ढक के एक मिनट के लिए और कुक कर लेते हैं। तो ये देखिए मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं, मसालों ने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है, आप देख सकते हैं। तो अब इस स्टेज में हम पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी इसमें ऐड किया है। पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, आपको जितना कम ज़्यादा चाहिए। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने जो भिंडी फ्राई करके रखी थी हम वो भी इसमें ऐड कर देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इनको ढक के लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए हमें इनको कुक करना है, क्योंकि भिंडी हमारी ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट तो कुक है, ट्वेंटी परसेंट और हमें कुक करनी है। सॉल्ट हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देंगे और अब हम इनको ढक के दस मिनट के लिए कुक करेंगे। तो मैंने दस आठ मिनट बाद ढक्कन हटाया। तो ये देखिए सब्जी में अच्छा सा बॉईल आ रहा है। थोड़ा सा हम इसमें यहाँ पे kasuri methi ऐड करेंगे और इसको दो से तीन मिनट के लिए और हम कुक कर लेंगे।
kasuri methi इसमें ज़रूर ऐड करिएगा, इससे बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा।
तो ये देख सकते हैं आप, एकदम हमारी मज़ेदार सी चटपटी dahi wali bhindi बनके तैयार है। सब्जी में अच्छा सा एक बॉईल आ चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और चलिए अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो ये हमारी चटपटी एकदम मसालेदार dahi wali bhindi बनके तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही यमी बनती है ये, बहुत ही डिलीशियस लगती है खाने में। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.